हेलो स्ट्रेंट्स कैसे हो नंबर सिस्टम में मैंने तुम्हें 1.1 एक्सरे करवाई थी समझ में आ गए होगी अब 1.2 में कुछ ऐसा कंसेप्ट है जो तुम्हें कंस्ट्रक्शन से करना है कंपस के साथ बनाना है तो क्या है उसमें है इस रूट 2 रूट 3 रूट 5 इसको नंबर लाइण पर ड्रॉब करना है आपने सेवं क्लास में नंबर लाइण पर ड्रॉब आ सिखा होगा टू बाइ सवंट If I7 इस तरह से वह रंपर प्रेयं थे थे समझे लें मधें 3×7 7 by 9, यह rational number आपने इन number line पर draw करने सिखे हैं, अब हमें सीखने है, irrational number, irrational number कोई से होते हैं, जो P by Q की form में नहीं लिखे जा सकते, root 2, root 3, root 5, root 11, इस तरह से, ठीक है, तो इनको पहले मैं practically बता रही हूं किस तरह से बनाने हैं, इनको देख कर आपने बनाना है, फिर आपको इसको बता दूँ कि कैसे कैसे, लिखना कैसे है, पहले हम चलते हैं, root 2 on number line, देखिए, यह हम number line लेते हैं, यह बीच में 0 आता है, इधर प्लस वाला 1, माइनस वाला 1, पहला step समझ में आ गया, second step, क्या करते हैं, जहां यह 1 है, वहां अपने 90 degree का angle बनाने, यानि कि यह perpendicular ड्राक, ए इसी को देख के आप बराते जाओगे, बिल्कुल clear हो जाएगा, फिर क्या करना है, देखो, यह हमारा कितना unit है, 1, 1 unit है, इतना ही हमने यहां लेना है, समझ में आ रहा ना, एक एक step, जैसे जैसे समय करने हैं, यह से ही करने हैं, number line लेती हैं, यह बीच में 0 है, इधर प्लस 1 फिर 1 वाले पर हमने 90 का angle लगा दिया, अब इस unit को देखा, यह one unit है, इतना ही unit हमने यहां लेना है, इतना clear, next step क्या करने हैं हमने, यहां one unit हमने आर्क से काट दिया, compass से one centimeter unit लेंगे, जितना यह है, उतना को लेंगे, यहां रख कर यह लगा देंगे, next step, इनको join कर देंगे यह C point है, यह B है 1, यहां से यह 1, अब यह, अब पाइथागोरा से right angle triangle बन गया ना यह देखो, यह perpendicular और यह base, 1 square plus 1 square root, 2 बन गया, यह root 2 आगे, समझ रहे हो, यह पाइथागोरा से AB square plus BC square is equal to AC, 1 square plus 1 square, 2 square root लोगे तो root 2, अब यह OA root 2 आया है, क्या है, OA की value root 2 आया है, लेकिन हमने number line पर दिखानी है, अब आपने क्या करना है, यहां compass की nook रखनी है, और pencil की nook यहां रखनी है, जितनी यह उतनी open करके, with center O, C, sorry, and radius OA, draw an R, अगले step, यह A, यह वाली R, तो यह जो D point आया, that is root 2, कोई मुश्किल, समझ में आ गया, एक बर दुब line ली, यह 0, 1, फिर क्या किया, यहां पर perpendicular 90 का angle लगड़ा किया, फिर यहां unit 1, इतना ही unit 1, यहां इसको काट देंगे यहां से, अब इनको join कर देंगे, यह 1 plus 1 root 2 आ गया, यहां पर रखकर यह लगा देंगे, समझ में आ गई, यह root 2 है, मैंने आपको यह practically समझाया है, और कैसे ही है, लेकिन आप याद रहेगा, भूल जाओगे, कैसे करोगे, तो इसको pdf में theoretical part लिखे वे, सारे steps लिखे वे भेजूंगी, पहले step में क्या करना है, वैसे तो इसी में तो मैं समझ में आ जागा, आपने बनाना ही है, ठीक है, अब root 3 बनाना है, root 3 के लिए इतना काम तो as it is आपको करना है, root 2 वाला, देखिए, root 3 और number लाई, यह देखिए, यह वाला step तो हमने उतना ही करना है, जितना हमने पहले बनाया है, root 2 वाला, उसके बाद क्या करना है, यह है, यह वाली line, इसके ओपर फिल आपने 90 degree के angle बना कर, ऐसे ही जब यह 1 unit यहाँ काटा था, जैसे हमने यहाँ 90 का angle बनाया था, अब यहाँ बनाने में गलती क्या करते हैं, बच्चे, ध्यान से सुन लो, मैं जो बोल रही हूँ, बच्चे गलती क्या करते हैं, यह वाली line है न, A, B, इस पर 90 का angle बना लेते हैं, जिबकि 90 का angle किस पर बनाना है, हमने, O, A पर, O, A पर 90 का angle बनाना है, थ्यान से, आपको न समझ यहाँ बिलकुँ साथ साथ बनाना है, जैसे जैसे मेरी वीडियो चलेगी, ऐसे साथ साथ बनाना तुम, हर step clear हो जाएगा, O, A, इस पर आपने 90 का बनाना है, यह line जाएगे 90 की, और जैसे यहाँ से यह one unit काटा था, इसको यह one unit हो गया, पाइथा गोरे से, फिर यह hypertonus बना गया, इसका square two, root two का square two, और यह one, three, यह root three आ गया, फिर क्या करने अगले step में, यहाँ से, यहाँ compass रखकर, इतनी open करके, यह arc यह यहाँ ली पर आ जाएगे, यह root three आ गया, number line पर, क्योंकि यह वली line है na, root three तो, हमने number line पर दि इस root two के उपर, एक perpendicular लिया, तो root two और one यह, क्या three बन गया, अगर हमने अगला बनाना है, तो इस पर फिर एंगल बनानेंगे, 90 का one, फिर उसको बनाने का root four, root four का two, फिर वाएगा, पूरे two पर cut करेगा, फिर ऐसी four पर, एक और 90 का एंगल लेते जाएंगे, बनाते आगे आपको बताऊंगे, spiral भी बनाना है, समझ में आगे है, root three, अगला आता है हमारे पास, root five और number line, अब यह देखिए, वैसे ही हमने number line ले लिए, zero, one, one, minus one ले लिया, क्या किया यहाँ पर, perpendicular, 90 degree का, clear, then, अब यहाँ one unit लिया है, तो यहाँ two लेनी है, क्यों, पाइथाग इसको मिला दिया, अब पाइथागोरा से one square, plus two square, five, यह root five आ गया, फिर वही compass से यहाँ रखकर, ओ तक लेकर, root five की आ गया ले, ठीक है, is it clear, if any problem, root two, root three, root five, आपने number line पे बनाना है, ठीक है, अब हमने क्या करना है, इसको मैं तुम्हें इस form में भी दिखा रही हूँ, pdf की form में कैसे करना है, main topic आप ऐसे शुरू करोगे, representation of irrational numbers on the number line, यह बिल्कुल ऐसा ही दिखा रहा है, जो मैंने तुम्हें बताया, root, जैसे यह बता देती हूँ, करना क्या है, बनाना है, आपको बेशक यह लिखोने को, बनाने की number मिलने हैं आपको, लेकिन आपको याद रहें, यह बता रहे हूँ, draw a number line and mark the center point as 0, clear, फिर क्या है, mark right side of the 0 as a and left side as a minus 1, इदर minus 1, इदर 1, इदर 1, लेकिन हमें plus 1 लेकी ही जरूरत है, we would not have considered minus 1, minus 1 लेको का 0 नहीं करो है, with same length as between 0 and 1, draw as the perpendicular to 0.1, such that the new line has length 1 unit, ठीक, हो गया यह भी, यह हो गया, now join the point O and the end of the new unity length, a right angle triangle is constructed, बन गया constructed, अब यह देखो, यह है, यह आप समझ लो concept क्या है, यह AC square क्या आया है, AB square plus BC square, यह 1, 1, 2, तो यह root 2 आ गया, यह root 2 आ गया, अब क्या करना है, now with AC as radius and C as the center, C को center मान कर, AC को radius, cut an arc on the same number line, name the point D, अब यहाँ compass रखकर, इतनी radius लेकर एक arc लगानी है, जो इसको cut करती, clear, समझ में आ गया, जैसे बना है, वैसे यह steps लिखे हुए है, यह आपको PDF भेज दोगी, ऐसे ही root 5 का भी ऐसे ही किया हुआ है, यह लिया हुआ है, उसके बाद यह 2 ले लिया हुआ है, इसको मिला दिया गया है, फिर यह बताया गया है, 2 square plus 1 square 4, 5, root 5 आ गया है, फिर इसको center लेकर वही arc लगा दी गई है, ठीक है, ऐसी root 3 का, यह root 2 का तो ऐसी बनाया हुआ है, फिर root 2 के उपर 90 का बना कर, यह 1 लगा कर, यह root 3 का यह किया हुआ है, तो यह root 3 का भी, यह root 3 का यह बन गया है, ठीक है, अब हम शुरू करते हैं, exercise 1.2, root 3, root 2, root 5, अच्छे से आपने बन आने है, exercise 1.2, state whether the पहला question है, state whether the following statement true or false, justify your answer, every irrational number is a real number, क्या प्रतेक irrational number real number होता है, yes, क्योंकि real number तो पूरा है na, combination है, rational और irrational का, पूरा ही है, उसमें तो सब कुछ ही आता है, तो प्रतेक irrational number real number है, true है यह, अगला है, every point on the number line is of the form where m is a natural number, क्या आखा गया है, false, no, negative number can be square root of any natural number, negative number का कोई भी square root, नहीं हो सकता, every real number is an irrational number, प्रतेक, real number irrational होता है, नहीं, क्योंकि उसमें rational भी होता है, ठीक है, second, are the square roots of all positive integer irrational, क्या सारे positive integer के square root irrational होता है, if not, give an example of the square root of a number that is rational, answer is no, क्योंकि सब के positive irrational नहीं होता है, क्योंकि अगर हम square root 4 लेते हैं, तो 2, तो वो rational number है, ठीक है, question number third, मैंने इसमें से miss कर दिया है, वो है root 5 वाला जो मैं आपको पीछे बता चुक है, इसको आपने बना कर भीजना है, ठीक है, ओके, बाबाई झाला जार जाइ झाला जाई